Hey guys, welcome back. आप सभी का फिर एक बार हमारे आज की इस वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज के वीडियो और जानते हैं आज के बिजनेस के बारे में। दोस्तों, क्या आप फल से संबंधित बिजनेस शुरू करना चाहते हैं लेकिन आप यह नहीं जानते हैं कि यह कैसे करना है? अगर हाँ, तो यहाँ हम आपके लिए दो हज़ार बीस के बेस्ट वेजिटेबल्स बिजनेस आइडिया की जानकारी लाए हैं। दोस्तों, आपने सही चुनाव किया है sabji ka business शुरू करने का, क्योंकि ये कभी न बंद होने वाला व्यापार है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग बिजनेस से जुड़ी वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, साथ में घंटे को दबा दें ताकि आप हमारे अपलोड होने वाले वीडियो आप सबसे पहले देखें। एक स्वस्थ जीवन को बनाए रखने की आवश्यकता के बारे में बढ़ती जागरूकता अधिक से अधिक लोगों को चीनी और वसा से भरे अपने सामान्य आहार को छोड़ने और फलों को फलों और सब्जियों जैसे प्राकृतिक खाद्य पदार्थों को शुरू करने के लिए प्रेरित कर रही है। इस कारण से फल और sabji ka business अच्छी तरह से बढ़ा है। पाँच वर्षों में दो हज़ार बीस तक उद्योग राजस्व पाँच परसेंट से दो परसेंट की वार्षिक दर से सात पॉइंट एक बिलियन डॉलर हो गया है। दो हज़ार बीस में केवल एक परसेंट की अपेक्षित वृद्धि के साथ, क्योंकि यह बिजनेस भारी उछाल का सामना कर रहा है। यह सही समय है, आप सब्जियों का व्यवसाय शुरू कर सकते हैं ताकि प्रतियोगिता में बढ़ने से पहले व्यवसाय को जगह मिल सके। इस वीडियो में हम कुछ ऐसे आइडियाज़ की जानकारी शेयर करने जा रहे हैं जिनके माध्यम से आप फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स बिजनेस का ऐसा ज़बरदस्त तरीके से बिजनेस शुरू कर पाएंगे कि लोग आपसे जुड़ जाएंगे और जुड़ेंगे तो फिर लाभ ही लाभ होगा। बहुत ही तगड़ा वाला वीडियो होने वाला है, आराम से बैठकर ध्यान से देखें दोस्तों। तो जिस तरह से हमारे सभी वीडियो में पॉइंट्स और टिप्स होते हैं, उसी प्रकार से इस वीडियो में भी पॉइंट्स और टिप्स हैं। First points, organic production farm क्या है। सेकंड, सड़क के किनारे फार्मिंग है तो लाभ कैसे लें। थर्ड, वेजिटेबल होलसेल कंपनी कैसे शुरू करें। फोर्थ, हाइड्रोपोनिक वनस्पति फॉर्म क्या है, कैसे उपयोग करें। फिफ्थ, सब्जी के लिए एक मोबाइल ऐप बनाएं कैसे। सिक्स, छोटा सब्जी स्टोर कैसे खोलें। सेवेंथ, ऑनलाइन सब्जियां ऑर्डर डिलीवरी प्लेटफॉर्म कैसे बनाएं। एट्थ, पैक्ड vegetable business कैसे शुरू करें। नाइन्थ, सब्जी की दुकानें सड़क के किनारे खोलने के फ़ायदे और कैसे खोलें। तो, तो दोस्तों, अगर आप लोग के लिए सही पॉइंट्स प्रॉब्लम बना हुआ है तो इस सोल्यूशन आपको मिल रहा है। इस सोल्यूशन का उपयोग करिए और अपने बिजनेस में आगे बढ़िए। चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। Point first, organic production farm क्या है। सबसे लोकप्रिय तरीकों में से एक ऑर्गेनिक फार्म बिजनेस है जिसमें जैविक उत्पादों को विकसित करना मुख्य है। यह पारंपरिक खेतों द्वारा उपयोग किए जाने वाला रासायनिक कीटनाशकों और उर्वरकों के बिना नियमित उत्पादन खेती के समान है। यह एक तथ्य है कि ज़्यादातर लोगों ने ऑर्गेनिक फूड खाना पसंद करते हैं, इसलिए आपको ऑर्गेनिक प्रोडक्शन के तरीके से उगाए गए फल और सब्जियां बेचने में कोई समस्या नहीं होगी।
इस व्यवसाय में आगे बढ़ने का तरीका यह है कि आपका उत्पाद सौ प्रतिशत जैविक है, क्योंकि यदि आप धोखा देते हुए पकड़े जाते हैं तो लोग कभी भी आप पर भरोसा नहीं करेंगे। पॉइंट सेकंड, सड़क के किनारे फार्मिंग है तो लाभ कैसे लें। बागवानी ज़्यादातर लोगों के लिए एक शौक है या बाहर का आनंद लेने और अपने परिवार की टेबल के लिए ताज़ा स्वादिष्ट भोजन प्रदान करने का एक तरीका है। जैसा कि वे सफलतापूर्वक बढ़ती सब्जियों के साथ अनुभव प्राप्त करते हैं। बागवान जो पौधे लगाते हैं वे अक्सर अपने बगीचे के आकार के साथ साथ उन सब्जियों की किस्मों का भी विस्तार करते हैं। यदि सब्जियां आपके घर के सामने या पीछे आसानी से बढ़ती हैं तो आपको सब्जियां उगाने और सड़क के किनारे के रूप में बिजनेस करने के बारे में सोचना चाहिए। यदि आप सब्जियों की खेती करने में सक्षम नहीं हैं तो आप उन्हें स्थानीय किसानों से थोक में खरीद सकते हैं और स्थानीय बाज़ारों और मेलों में बेच सकते हैं। Point third, vegetable wholesale company कैसे शुरू करें। थोक व्यापारी बनना आज एक बड़ी उपलब्धि है और sabji business के बारे में बात करने के लिए इसे थोक व्यापारी बनने के बनने के लिए न तो अधिक निवेश की आवश्यकता है और न ही बहुत प्रयास की, क्योंकि इसमें बहुत कम कंपटीशन है। सब्जियों के थोक व्यापार को खोलने से पहले आप उस क्षेत्र में कंपटीशन का आकलन करना एक अच्छी पहल होगी। आकलन मतलब दोस्तों उसके बारे में जानना और समझना। यदि आप एक अच्छा नेटवर्क बनाते हैं और सही तरीके से सब्जियों और फलों का व्यापार करते हैं तो आप आसानी से सफल हो जाएंगे। लेकिन अगर आप इसमें थोड़ा सा रिस्क होता है तो आपको सब्जियों को सड़ने से नुकसान उठाना पड़ता है। यानी सब्जियों में जो सब्जी आप लाते हैं उसमें अगर वो सड़ जाती है तो वही आपका नुकसान बनता है, जो कि आप लोग के लिए ये रिस्क है। इसलिए सब्जियां खरीदने और उन्हें स्टॉक में रखने से पहले उन्हें पहले उनकी गुणवत्ता की जांच करनी चाहिए और बिक्री की बिक्री का अनुमान लगाना चाहिए और उन्हें ठीक से स्टोर करना चाहिए। पॉइंट फोर्थ, हाइड्रोपोनिक वनस्पति फॉर्म क्या है, कैसे उपयोग करें। हाइड्रोपोनिक्स जल संस्कृति का एक उपसमुच्चय है। एक पानी के विलायक में खनिज पोषक तत्वों के समाधान का उपयोग करके मिट्टी के बिना पौधों को उगाने की विधि है। पौधे अपने विटामिन बनाते हैं, इसलिए विटामिन का स्तर समान होता है। इसलिए एक वनस्पति वनस्पति को हाइड्रोपोनिकली या मिट्टी में उगाया जाता है। इस कारण से आप एक हाइड्रोपोनिक फॉर्म स्थापित कर सकते हैं जहां आप बाजार के लिए ताज़ी सब्जियां उगा सकते हैं, क्योंकि आप उन परिस्थितियों का प्रबंधन कर सकते हैं जिन पर आप सब्जियां उगाते हैं। पॉइंट फिफ्थ, सब्जी के लिए एक मोबाइल ऐप बनाएं कैसे। मोबाइल ऐप बिजनेस विकसित हो गया है। मोबाइल ऐप बिजनेस विकसित हो गया है। व्यवसाय व्यवसायों के पास हमेशा ऐसे ऐप की तलाश होती है जो उन्हें अपने बिजनेस को बढ़ाने में मदद करे। तो आप एक मोबाइल ऐप बना सकते हैं जिसमें बेचने वाले भी अपना बिजनेस बढ़ा सके और ख़रीदने वाले को घर पर सब्जी मिलेगी।
पॉइंट सिक्स, छोटा सब्जी स्टोर कैसे खोलें। यदि आपके पास एक छोटी सी जगह है जहां आप एक सब्जी की दुकान खोल सकते हैं और आप एक बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, तो क्यों ना आप एक छोटी सी सब्जी की दुकान खोलें और अपने फल और सब्जियां बेचें। यदि आप बागवानी से प्यार करते हैं, अपने फलों और सब्जियों को उगाना, पोषण करना और बेचना अविश्वसनीय रूप से फ़ायदेमंद हो सकता है। इसके अलावा यह करना आसान है, सेट करने के लिए बहुत अधिक लागत की आवश्यकता नहीं होती है और अच्छी आय कर सकते हैं, यानी लाभ प्राप्त कर सकते हैं, खासकर यदि आप अपनी उपज को अच्छी कीमत पर बेचते हैं तो। पॉइंट सेवन, ऑनलाइन सब्जियां ऑर्डर डिलीवरी प्लेटफॉर्म कैसे बनाएं। ऑनलाइन सब्जी ऑर्डर करने वाले डिलीवरी प्लेटफॉर्म दुनिया भर में विकसित हो रहे हैं और खुद के लिए लाभ कमा रहे हैं। ऑनलाइन किराया या ऑर्गेनिक प्रोडक्ट ऑर्डर के साथ आप अपनी सब्जियों को ऑर्डर करने का विकल्प देकर अधिक ग्राहकों को आमंत्रित कर रहे हैं। यदि कोई व्यक्ति सब्जियों को ऑनलाइन ऑर्डर कर सकता है तो वह सब्जियों को खरीदने में समय बर्बाद करने के लिए बाजार जाने के बारे में कभी नहीं सोचेगा। आपको एक आसान ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बनाना होगा, जैसे कि एक वेबसाइट या मोबाइल ऐप, जिसमें आपको स्टोर में उपलब्ध सभी सब्जियां आसानी से ऑर्डर की जा सकती हैं और कुछ लोगों को किराया पर लेते हैं और जो आपकी सब्जियों को घर घर में वितरित कर सकते हैं। Point eight, packed vegetable business कैसे शुरू करें। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि लोग अब दैनिक कार्यों में इतने व्यस्त हैं कि वे उस काम को करने के लिए तरीके खोजते रहते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि लोग अब दैनिक कार्यों में इतने व्यस्त हैं कि वे उस काम को करने के लिए तरीके खोजते रहते हैं। ऐसे में अगर आप सब्जियों को काटना, पैक करना और बेचना शुरू करते हैं तो इससे आपका काफ़ी समय बचेगा और लोग कटी हुई और पैकेट वाली सब्जियां खरीदेंगे। पहले से ही कटे हुए फलों और सब्जियों की दुकानें कई शहरों में अच्छा कारोबार कर रही हैं। ऐसी स्थिति में आपको भी अपने क्षेत्र में कट कटिंग और पैकेट पैकेट वाली सब्जी की दुकान खोलनी चाहिए और व्यापार करनी चाहिए। पॉइंट नाइन, सब्जी की दुकानें सड़क के किनारे खोलने के फ़ायदे और कैसे खोलें। सड़क के किनारे सब्जी का स्टॉल खोलना एक बेहतरीन बिजनेस है, क्योंकि इसमें शुरुआत में न्यूनतम श्रम यानी बहुत ही कम मेहनत की आवश्यकता होती है, लाभ की संभावना बहुत अच्छी होती है, ताज़ी सब्जियों की मांग अधिक है। यदि आपके पास खेत है तो यह सब्जी खाने या उन्हें दूर ले जाने के बजाय आप अपने घर के आसपास एक सब्जी की दुकान खोल सकते हैं और अपने खेत की सब्जी को पड़ोसियों और राहगीरों को बेच सकते हैं। उत्कृष्ट पर्यटन क्षेत्रों में, व्यस्त पर्यटन क्षेत्रों में और बाहर गैस स्टेशन, पार्किंग स्थल या औद्योगिक पार्क और मुख्य राजमार्ग आदि में सब्जियों और फलों की दुकानों को खोलना बहुत फ़ायदेमंद है। तो दोस्तों, हमारे इस वीडियो को लाइक अवश्य करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको आने वाले से वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो को देखने के लिए आपका प्रेमपूर्वक दिल से कह रहे हैं उसे बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।